अबित्रों कोई भी एक्जाम की अप टुडेट डिटेल्स देने के लिए मैं मुकेश कक्काड धारा शिक्षाक तीर्थ की और से आपका अभेवादन करता हूँ इस चैनल की जरिये आप कोई भी एक्जाम की अप टुडेट डिटेल्स पा सकते हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए नमस्कार दोस्तों अब सब के लिए तो यही कहना होगा कि जिस गड़ी का मुझे था इंतजार वो गड़ी आ गई यास निट 2020 की एक्जाम को अब कुछी घंटे की देरी है गुजरात के पार के स्टुडेंट्स की डिमांड को ध्यान में रखते हुए आज मैं हिंदी और इंग्लिश में आपके साथ बात करना चाहता हूँ NTA ने जो भी आपके स्क्रीन पर आईए NTA ने जो एडवाईजरी नॉट पे पेजिये उसमें उन्होंने कन्फर्म किया है कि आपको नीट की एग्जाम में What are the do's and what are the don'ts आपको क्या करना है और आपको क्या नहीं करना है सबसे पहले तो आप सबने वो जो एडवीट काड़े चार पेज का है तो पूरे पूरा चार पेज आपने डाउनलड किये कर लिए होंगे और उसमें पहला पेज है वो आपके सेंटर की इंफर्मेशन है और वहाँ आपको अपना पासपोर्ट साइस का फोटोग्राफ स्विक्स करना है वहाँ नीचे पेरेंट्स की साइन वो भी आपको करनी है और वो साइन आपके माता या पीता कोई भी करशकता है दुसरे पेज पेज पे आपको एक पोश्कार साइस का फोटोग्राफ काना है वो फोटो ऐसा ही होना चाहिए जो फर्स पेज पे पासपोर्ट साइस का था है वहाँ एक्जाम सेंटर पे जाने के बाद आपको वहाँ अपना थम लगाना पड़ेगा और यह फोटोग्राफ है उसमें लेफ साइट से स्टार्ट करके आदा पेज पे और आदा फोटोग्राफ पे आए ऐसे साइन करनी है तीसरा और चोथा फोटोग्राफ से स्वरी तीसरा और चोथा पेज है वो इंस्ट्रक्शन का है तीसरे में नीट पे डॉन्स और दूस और चोथा पेज पे आपको कोवीड एडवाईजरी नौट मिलेगे फर्स्ट पेज पे आप देखे तो एक्जाम सेंटर आपका पासपोर्ट के साइस के फोटोग्राप इसके साथ वहाँ भी वो कोवीड की आपको डिकलेरेशन करनी है यदि आपको कोवीड नहीं है और आप किसी कोवीड के पेशन के संपर्क में पिछले अपते में नहीं आये तो आपको जो उप्शन सी है उसमें टिक करनी है यदि आपने पिछले विक में कोई जर्नी नहीं की तो वहाँ भी आपको डिकलेर करना है कि मैंने कोई जर्नी नहीं की ये आपको घर पे ऐसा कूछ करने का है और एक बात गोर से ध्यान रखिएगा मित्रो कि जो आपको ये होल टिकेट लेकर एक्जाम देने जा रहे है वहाँ रिटन आते समय आपको ये होल टिकेट वहाँ सबमीट करनी है वो आपके पास नहीं रहेगी इसलिए अपने रेकोर्ड के लिए इसकी एक सेरोक्स कोपी कल ही अवश्य करा के घर पे रख देना ये भूलियेगा मत बहु आपको अपना एक फोटो ऑइडी साथ में अवश्य ले जाना पड़ेगा कही स्टूडेंट्स बोलते है कि सर टैंत की मार्कशित ले चलेगी फोटो ऑईडी याई तेंत की मार्कशित में आपका फोटो नहीं है आपको अपना अधार कार्ड डाईवइंग लाइसंस यदि हो तो या फिर ट्वेल्थ की होल्टिकेट जिसमें आपका फोटाचिप का होता है वो कोई भी फोटो आईडी आपको वहां अवश्य ले जानी पड़ेगी यह बात खास ध्यान रखिएगा मित्रों फिर से दोहराता हूँ एक आपका चार पीज का होल्टिकेट जिसके पहले पैज पे आपका फोटाचिप का फोटाचिप का हुआ हो दूसरे पेज पे पोश्काड साइश का फोटाचिप का हुआ हो फर्स्ट पेज पे आपने कोवीड की आपने डिकलेरेशन में टिक की हो और आपके पेरेंट्स की माता या पिता किसी एक किसाइन हो ऐसे चार पेज की होल टिकीट एक पासपोर्ट साइस का एक्स्ट्रा फोटोग्राप्स जो आपको वहां ले जाना है वहां आपको चिपकाना पड़ेगा आपका फोटो आइडी एक चाहिए इसके अलावा इस साल आप अपनी ट्रांस्परंट वटर बोटल साथ में ले जा सकते हैं transparent होना compulsory है transparent bottle में पानी अपने घर से आप ले जा सकते हैं और इसके अलावा 50 ml की एक hand sanitizer की transparent bottle आप ले जा सकते हैं तो मीत्रो आप सिर्फ इतना ले जा सकते हैं all ticket photo id extra photographs transparent water bottle और 50 ml transparent sanitizer आपको घर से mask पेन के जाना है वो वहाँ निकल देना है और वहाँ से जो N95 का mask आपको दिया जाएगा वो आपको लेना है बोल पेन वहाँ से आपको दे जाएगी और कुछ भी आप नहीं ले जा सकते जितने हो सके light color के कपड़े पहने half sleeve compulsory है लड़का या लड़की दोनों के लिए half sleeve wear compulsory है पुक रूपिया half sleeve का t-shirts या shirt पहने चुते महत पहने half sleeper या चंपल ही पहने पहने इसके अलावा कोई भी metal की चीज आप नहीं ले जा सकते लड़कियों के लिए खास सुनिए कोई भी ornaments आप साथ नहीं ले जा सकते आपके screen पे है watch तो नहीं ले जा सकते आप पता है मगर वो जो goggles, cap, belt ऐसा कुछ भी wallet, hand wallet कोई भी jewelry कुछ भी आप पहन के नहीं जा सकते वो खास ध्यान रखियेगा तो आपको कोई किसी भी टाइप की कोई ornaments नहीं पहन जा सकते metal की कोई भी चीज अपने साथ में नहीं ले जा सकते किसी भी exam में mobile phone calculator, any disease कोई भी digital apparatus smart watch वगेरे का तो बेहन होता ही है वो तो आपको पता ही है मगर need की exam में belt, socks shoes, wallet और metal की कोई भी चीज पर भी बेहन है वो आपको साथ में नहीं ले जा सकते या तक कि आपका कोई pad, writing pad या फिर वो क्या बोलते है ball pen, pencil, compass, pouch, scale, stapler, ऐसी कोई भी चीज आपको अंदर ले जाने की अनूमती नहीं है अपने जेब में किसी देवी देवता का photograph आप नहीं ले जा सकते देवी देवता को अपने दिल में रखिएगा और विश्वर की प्रात्ना से आपको अच्छा अच्छे वंग मिलेंगे वो आप मन में विश्वास रखिएगा मगर ऐसे कोई भी चीज नीट की एक्जाम में साथ में आप नहीं ले जा सकते वो आप बात गोर से देख लीजिएगा और जो आपको समय दिया है एक वन थर्टी को गेट क्लोज होने वाला है तो वन थर्टी तक वैट मत कीजिए आप अराम से समय सर पहुंच जाना वहां और वहां का जो फॉर्मालिटीज है वहां से आप कर सके इतना समय रखना हो सके तो कल जाके सटरडे को अगले दिन जाके वहां सब देख के आना आपका कहा नंबर है कौन सा एक्जाम सेंटर है वो क्या है ग्नायन मंजरी विद्यापीट स्कूल है और स्री ग्नायन मंजरी विद्यापीट वो दोनों different school है नंदकूरबा महिला college है नंदकूरबा school पे नहीं जाना है आपको नंदकूरबा college पे जाना है तो exact exam situation वो कौन सा hall है वो आप अगले दिन जाके वहाँ check करके आए आप ये आपके parents वहाँ जाके check करके आए तो आपको बहुत सुगमता रहेगी इसलिए अगले दिन सेटरडे को ये चेक कर लेना कि आपका exam center कौन सा वाला है कहां कौन से block में आपको exam देने की है और कोई attention नहीं है और कोई दिक्कत की बात नहीं है बहुत आराम से attention मिलीगा आप अपनी घड़ी साथ में नहीं ले जा सकते हैं वहाँ exam hall पे NTA ने घड़ी रखी हुई है आपके लिए है वहाँ से आप घड़ी में time worship आपको मिल जाएगा आपको अपनी घड़ी साथ नहीं ले जा सकते हैं वो भी देदेगर के से ध्यान रखेगा तो ऐसी बाते आपको क्या-क्या ले जाने का है और क्या नहीं ले जाने का है वो आपको सुचित करना मुझे अभ कते हैं तो आप मुझे फॉन पर भी पूछ सकते हैं को बहुत बहुत बदाई हो best of luck wish you all the